हेलो एवरीवन अगेन वेलकम बैक टू वेक अपकेडमी और आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं रीजनिंग के एक अधर टॉपिक के बारे में जिसमें हम क्या पढ़ेंगे जैसे कि आप ये क्वेश्चन देख रहे हो इस वाले क्वेश्चन में आप क्या देख रहे हैं क कि ये relation establish करना हमने relation वाला एक और चीज़ पहले पढ़ा हुआ था आज की question थोड़े से different है पहले समझते हैं कि इसमें करना क्या है देखो number one पर a number पर कुछ दिया होगा फिर b number पर दिया होगा similar c दिया होगा और d यहाँ पर आपको बताना है कि क्या होगा ठीक है a से b का relation आपको देखना है कि a और b आपस में किस तरह से related है और जिस तरह से a और b आपस में related है उसी तरह से c के लिए d का relation क्या होगा यह आपको चार options में से find out करना होगा ठीक है आपको समझ में आ गया ऐसा एक topic हम पहले भी पढ़ चुके है किसमें reasoning के अंदर तो यह आपको समझ में आ गया होगा इसमें करना क्या है तो शुरू करेंगे first question के साथ में number one number one पर क्या है pituitary brain thymus तो thymus के साथ आगे क्या होगा तो देखो जब हम बात करते है pituitary की तो इ pituitary क्या होता है pituitary gland होता है ग्रंथी होती है जो कहां पर होती है brain में होती है ठीक है पहली चीज आपको पता होना चाहिए कि pituitary होता क्या है तो यह बायो में आप study करेंगे pituitary gland होता है जो कहां पर होता है brain के अंदर होता है तो ऐसे ही क्या बताना है कि thymus एक gland होता है और relation को establish करना इसके अंदर pituitary gland है जो कि कहां होता है brain में होता है तो उसी तरह से आपको क्या बताना है कि thymus क्या है thymus gland है कहां पर होता है तो chest में होता है chest हो जाएगा आपका right answer number two पर है forecast future regret देखो forecast किसके लिए होता है forecast होता है future के लिए जो भी हमारा future की चीज़ें होती है उसके लिए forecast होता है ठीक है मतलब future के लिए forecast होता है उसी तरह से regret किसके लिए होता है तो regret होता है past के लिए जो बीट गया उस पर हमें क्या होता है पच्टावा होता है ठीक है क्योंकि future के लिए हम क्या करते हैं forecast करते हैं और past जो की हमारा beat क्या है उसके लिए क्या करते हैं regret करते हैं I hope आपको यह समझ में आ गया होगा तो इसका option number क्या हो जाएगा C हो जाएगा right answer आगे बढ़ते हैं number three पर इसमें क्या है editor magazine तो यहां पर क्या आएगा जिस इस तरह एडिर का relation किसके साथ मैगजीन के साथ है उसी तरह से आपको देखना है कि देखो अपोसित लिखा हुआ editor starting में आया है magazine का क्या हुआ editor ठीक है editor आया है पहले so editor होता है magazine का तो आपको ऐसी ही चीज़ देखनी है जहाँ पर आगे होने वाले का नाम हो और पीछे क्या हो जिसका वो होता है ठीक है land फिल्म का देखो अगर देखा जाए तो ये चारो ही सही है एक तरह से है ना A, B, C, N, D अगर आप एक नॉर्मल आइडिया से देखेंगे तो ये चारो ही सही है लेकिन क्या है एडिटर मींस जो लिविंग बींग है उसका नाम पहले रखा गया है और जो किसका एडिटर है मैगजीन का नॉर्ल लिविंग पीछे आई गया है इसमें क्या है पोएम नॉर्ल लिविंग पहले आगया है और पोएट बाद में आया है सेम चेर पहले आई है कारपेंटर बाद में आया है novel पहले आई है, writer बाद में आया यहाँ पर सही sequence है क्या director पहले आया है, होता है किसका है film का होता है, तो right answer हो जाएगा हमारा option number D next है, taste हम कहां से लेते हैं, tongue से लेते हैं तो walk हम कहां से करते हैं, legs से करते हैं, very easy देखो कुछ questions आपको बहुत जादा easy मिलेंगे, कुछ moderate level के मिलेंगे, तो कुछ आपको थोड़े से difficult level के मिलेंगे, लेकिन सभी questions को समझेंगे और अच्छे से करेंगे next, देखो, taste क्या हुआ, tongue से लेते हैं, हम taste, तो walk हम कैसे करते हैं, pair से करते हैं, leg से करते हैं chimney, smoke तो इसी तरह से यहां पर और यहां पर क्या होगा, again 72 नंबर पर जो question हमने देखा है इसी की तरह repeated question है क्या है question chimney, ठीक है chimney, smoke chimney जो बनी होती है, हमारी chimney से क्या होता है, smoke बाहर निकलता है, धुआ बाहर निकलता है, तो ऐसे ही आपको बताना क्या है, कौन सी चीज है और उससे क्या बाहर निकलेगा ठीक है, क्या है, gun bullet, gun से bullet बाहर निकलेगी, सही है house से roof बाहर निकलेगी, नहीं भाई, नहीं निकलेगी, ये भी नहीं होगा, tea वाला, clay, caramine ये भी नहीं होगा, तो सीधा सा क्या है answer आपका, right answer हो जाएगा आपका, gun से bullet बाहर निकलेगी, option number a हो जाएगा आपका, right answer आगे बढ़ते हैं call a, c, double cool, तो इसके साथ क्या होगा तो देखो इसको समझो a और c c और a, एक मिनट pen का color change कर ले c, a, double ये हमारा लिखा हुआ है इसको change क्या किया हुआ है, a, c, double l में, ठीक है तो क्या हम देखेंगे, इन्होंने c और a की position को आपस में change किया है तो क्या हो गया c की जगा पर a आया और a की जगा पर c किया और ऐसे ही l की position को आपस में change किया है, same है इसलिए हमको ये लग रहा change नहीं हुआ है लेकिन ये आपस में change हुआ है इसको आप एक तरीके से और देख सकते है option से देख सकते है, ठीक है तो c, o, double, l, cool लिखा हुआ है, तो आगे के दो change करेंगे तो o, और c हो जाएगा starting तो, o, c से starting इसमें भी नहीं है, और इसमें भी नहीं है तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा ये क्या है, c, l, c, o, o है तो ये भी नहीं होगा, simply आपका option number d हो जाएगा, right answer, ठीक है next, पंजाब की capital क्या होती है, चंडीगर उसी तरह से generally आपको क्या बताना है असम की capital क्या होती है, that is dispar, इसके लिए क्या है आपको countries, states और capitals के नाम पता होने बहुत ज़्यादा जरूरी है कि कौन सा state है और उसकी क्या capital है नहीं, तो अच्छा आपके Fcat के state और capital से ध्यान आया Fcat के exam के अंदर country और capital से भी question आता है ठीक है किसी country या capital का नाम देंगे randomly आपको कोई भी randomly नहीं, means current में जो होता है question बेसिकली उसी से उठाकर के देते हैं और उसमें आपको क्या बताना होगा सही country बतानी होगी या capital बतानी होगी तो यहाँ पर क्या है, पंजाब state की capital है चंडी गड़, आपको बतानी किसकी है असम की that is this poor आगे बढ़ते हैं dark, fair honesty तो पहली चीज़ तो जब आप question को देखोगे तो आपको 2 second यह समझने में लगेगा कि इसमें क्या relation बना है dark means, अंधेरा हो गया तो अंधेरे से क्या होता है, डर लगता है personality बनेगी, नहीं भाई honesty से personality का कोई मतलब नहीं है honesty से money बनेगा, नहीं बिल्कुली नहीं बनेगा honesty से क्या बनता है, trust बनता है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका option number D सही होगा इनको आप option से भी eliminate कर सकते हैं कभी-कभी जब समझ में ना आए तो एक बार option से go through कर लेना कि हाँ, option से हो सकता है कभी-कभी आपको elimination करने में आसानी हो जाए, तो honesty से क्या बनेगा, trust बनेगा dark से, अंधेरे से क्या बनता है, डर बनता है next है flexible, rigid, confidence अब देखो, flexible और rigid का क्या relation है, आपस में तो को दिख रहे होंगे, ये दोनों ही एक दूसरे के opposite है, ठीक है flexible means होता है lachila, rigid means होता है kathor, तो flexible और rigid अच्छा इन सभी के लिए आपका एक तो vocab अच्छा होना चाहिए ये कैसे आएगा एक article देली आप study करो किसी भी English newspaper से ये long process है, ये ऐसा नहीं कि आपको एक मन्त के अंदर सब कुछ इसमें आ जाएगा ठीक है, ये long process है साथ ही कुछ words को, vocabs को आप daily use में लेना शुरू करो daily आप उसको use करोगे तो वो आपको easily, आसानी से आएगी और ये वाली जो reasoning आती exam के अंदर, बहुत ही luckily ऐसा होता है कि अगर आपको English का बहुत अच्छा knowledge नहीं है, तो आप इसको कर पाओ, नहीं तो इसके लिए आपको knowledge का होना जरूरी होता है वो कहां से आएगा, practice से आएगा जब आप PYQs करोगे old years के, previous question करोगे, साथ ही आप English की study करोगे, article study करोगे words जो आपको difficult लग रहे है उनका meaning देखोगे, समझोगे लिखोगे, तो ये चीज़ें आपको समझ में आती है, ठीक है तो flexible का क्या हो गया, rigid हो गया तो confidence का क्या होगा, scare नहीं होगा, cowardice नहीं होगा indifference नहीं होगा option number ये आपका हो जाएगा, right answer ठीक है, इसको आप elimination से कर सकते थे, defidence ठीक है, mirage, desert इसी तरह से क्या relation है देखो इसके लिए आप, geography अगर आपने पढ़ी है, तो आप ये बहुत ही आसानी से question कर लोगे, कि desert जो होते हैं हमारे, ठीक है मरुस्थल होते हैं, वहाँ पर क्या बनते हैं, mirage बनते हैं ये formation बनता है, ठीक है, इस तरह से करके ये structure को क्या बोलते हैं, mirage बोलते हैं, तो dessert पर क्या बनते हैं, जो हमारे मरुस्थल होते हैं dessert में बनते हैं, mirage तो पहले क्या है, जो बनने वाली चीज़ से वो पहले आई है, बनती कहां है, वो बाद में आया है, तो sky illusion नहीं होगा, rain से rainbow नहीं होगा, image से mirror नहीं होगा, rainbow बनता है कहां, sky में, जैसे कि मिराज बनते हैं dessert में, वैसे ही rainbow बनते हैं, sky में, option number B हो जाएगा आपका right answer, आगे question देखते हैं, family, family मिलके बनता है home, जब family होगा, परिवार होगा, तो परिवार से क्या बनता है, परिवार से बनता है घर, कलीक से क्या बनता है, office, जितने भी working students होंगे, private sector में, even all, जो भी work कर रहे होंगे, नहीं भी कर रहे होंगे, तो यह आप चीज़ जानते होंगे कि हाँ, कलीक से क्या बनेगा, office मनता है, आफिस में बहुत सारे कलीक्स होते हैं और फैमिली से क्या बनता है होम बनता है इंडिया पिकॉक युएसे अब यह चीज आपको रिलेशन बनाना पड़ेगा कि इंडिया का पिकॉक से क्या रिलेशन है तो इंडिया का जो नेशनल बर्ड है युएसे का नेशनल बर्ड क्या अगे बढ़ते है तो लेटर कहा पर होता है ये आपको बताना है तो लेटर कहा पर होता है पोस्ट में ना भाई, लेटर बॉक्स में ना, पोस्टल स्टांप में नई, कहां होता है, इन्वलप में, ठीक है, कहां पर होगा, इन्वलप में होगा, देखो मैंने easy questions भी लिए हैं, और थोड़े tough questions भी लिए हैं, ताकि आपको दोरों ही चीज़े समझ में आएं, कि आपको exam में करना जरूरी है क्या practice, और practice आप कहां से करेंगे, previous year question से करेंगे, यह best होता है तरीका practice के लिए, next है विस्मिल्ला खान और बिर्जु महराज, तो बिर्जु महराज का नाम सुनकर यह आप समझ सकते हैं, कि इनका relation किस्से है, तो बिर्जु महराज का relation किस्से होगा, इ वो किस से related है, यह भी question आपके exam में आता है, फ्कैट के, ठीक है, आगे बढ़ते है, influenza और ringworm, तो influenza क्या होता है, influenza होता है हमारा virus, और ringworm क्या होता है, बताना है आपको यह होता है, fungi, ठीक है, इसके लिए क्या है, again आपको knowledge होना जरूरी है, biology का, यह same bio का question है, तो influenza होता है, virus और ringworm होता है, fungi, ठीक है, option number B होगा, right answer, next question, microphone, loud microscope, तो microphone जो होता है, volume को loud करने का काम करता है, ठीक है, microphone क्या करता है, volume को loud करने का काम करता है, तो microscope क्या काम करेगा, चीजों को magnify करने का काम करता है, तो option क्या हो जाएगा, आपका C number का होगा, right answer, ठीक है, यह थोड़े से आसा ही आपको tough question 2 दिखेंगे sound medium और light कहां से डेमोक्रेशी इंडिया के अंदर क्या है डेमोक्रेशी तो कम्यूनिज्म किसके अंदर है कम्यूनिज्म कहां पर है तो चाईना में क्या है कम्यूनिस्म है इंडिया में क्या है democracy तो communism कहाँ पर है ये बताना है आपको वो कहाँ पर है चाइना में है next question है explore discover तो इसी की तरह same to same आपको same to same कहाँ पर मिलेगा नीचे options में explore करने से क्या होगा जब आप explore करोगे तो कुछ discover करोगे ठीक है तो read करोगे तो sim करोगे नहीं होगा research करोगे तो कुछ learn करोगे हाँ हो सकता है write करोगे तो print करोगे ज़रूरी नहीं है think करोगे तो relate करोगे ये भी हो सकता है लेकिन अगर आप option के according जाएंगे question की demand क्या है explore करने से घूमने से कुछ नया discover होता है तो research करने से कुछ नया learn होता है ठीक है तो option number B होगा आपका right answer second last question क्या है anatomy, joology देखो ये जो question है आपके तीनो ही question इससे आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि lucent book के अंदर आप देखना science में एक आपको topic दिया हुआ है जिसमें सभी logic करके है जो logic किस से deal करती है और dermatology किस से deal करती है kalology किस से deal करती है ये सभी questions आपको दिये हुए है किसलिए दिये हुए है चुकि ये आपके F-CAT के exams के अंदर आते हैं directly ये किसमें आएंगे या तो आपको मिलेंगे reasoning के अंदर mostly बहुत कम ऐसा होगा कि आपको G.A. से मिलेंगे कि reasoning के अंदर आते हैं क्या cover करने को आते हैं कि geology का relation आपको दे दिया किस से है और biology का relation पूछ दिया किस से है जैसे कि that is 97 number का question आप देखोगे secretion से relation दिया हुए इसका और किसका cellenography का relation आपसे पूछा है किसके साथ होता है तो यह आपको cover कहां से होगा यह lucent से cover होगा आपको अगर आपके पास book नहीं है यह आपको नहीं मिल रहा है तो मैं आपको यह telegram के group में provide कर दूँगी इसकी pdf page की जिसमें आपको यह सारे questions मिल जाएंगे उसमें जो most important है वो मैंने खुद से underline कर रखे है उसको आप जरूर से study कर लेना तो ऐसे ही cellenology का graphic relation किस से होता है moon से होता है virology virus को deal करती है तो semantics किसको deal करते है language को deal करते है इसके लिए क्या है आपको पढ़ना बहुत जरूरी है नहीं तो ये वाले जो questions आते है reasoning के अंदर ये फिर आपको छोडने पड़ जाएंगे तो कोशे ही रहेगी कि हाँ कोई question ऐसा ना आए जो पता हो और छूटे तो मैं आपको इसकी pdf शेयर कर दूँगी last question देखते है cup is to coffee as bowl is to देखो cup का relation क्या होता है cup में हम पीते हैं coffee तो bowl में हम क्या पीएंगे that is soup food को पी नहीं सकते है bowl में spoon को भी नहीं पी सकते है dish को भी नहीं पी सकते है cup is to coffee as bowl is to soup play is to actor as concert is to musician musician का होता है play किसका होता है actor का होता है that is for musician तो ये जो questions है ये हर बारी exam में आते है FKAT के exam में बहुत ही rare कभी ऐसा हुआ होगा कि ये question नहीं आएंगे और ये question आपको कैसे आएंगे तो ये again I repeat कि PYQs से आपको ये questions आएंगे इसलिए जितना ज़ादा हो सक्या PYQs पर ध्यान दो topic मुझे समझाना था कि हाँ आपको किस तरह से इन questions को deal करना है तो वो मैंने आपको समझा दिया इसमें कुछ easy भी थे और tough भी थे moderate भी थे अब हम क्या करेंगे telegram में मैं आपको इसकी PDF प्रोवाइड कर दूँगी आज उससे आपको क्या करना है इन सभी को study करना है याद नहीं करना है daily basis पर इनको learn करना learn करने से आपको automatically याद हो जाएंगे जो आपको exam में बहुत ज़्यादा help करेंगे आज के लिए इतना ही मिलेंगे next class में next topic के साथ में